प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, education school परिवार में आपका स्वागत है। हम मैथ के प्रैक्टिस सेट सोल्व कर रहे थे। हमने पहले प्रैक्टिस सेट के 10 क्वेश्चन सोल्व कर लिए थे। तो क्वेश्चन नंबर 11 से देखो, तो ये question SSC GD, Delhi police, UP police, Bihar police या आर्मी, जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो सभी के लिए हेल्पफुल होगा। तो देखो क्वेश्चन नंबर 11 से देखो क्या है। पांच महिलाएं एक काम को 8 दिनों में पूरा कर सकती हैं। वे पांच महिलाएं किसी काम को 8 दिनों में पूरा कर सकती हैं, जबकि 8 बच्चे उसी काम को, 8 बच्चों से वही काम करवाया जाएगा तो 10 दिन में पूरा कर सकते हैं। 2 महिलाएं और 4 बच्चे काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे? भाई हम काम पर 2 तो महिलाएं लगानी है और 4 बच्चे, तो कितने दिन में समाप्त करेंगे? देखो भाई 5 महिलाएं किसी काम को 8 दिनों में करती हैं। मान लो वो काम हमें एक दिन में करवाना है तो कितने महिलाओं की जरूरत होगी? 5 को और 8 को आपस में गुणा कर दो, 5 गुणा 8 40, यानी 40 महिलाएं होंगी तो काम एक दिन में समाप्त हो जाएगा। और यदि बच्चों से एक दिन में करवाना हो तो बच्चे कितने जरूरत होगी? देखो 8 बच्चे उसी काम को 10 दिन में, तो 8 और 10 की गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा? 80, यानी 80 बच्चे होंगे, 80 चिल्ड्रन उसी काम को एक दिन में कर सकते हैं। दोनों एक दिन में कर सकते हैं, यानी काम बराबर है। ठीक है, अब देखो काम का रेशियो निकाल लेंगे, ठीक है, एफिशिएंसी का, 40 से एक बार में और 40 से दो बार में। इधर क्या है, वोमेन सी एन चाइल्ड इधर ले आएंगे तो ये इसके भाग में हो जाएगा 2 और इधर ये 1, यानी कार्य क्षमता का अनुपात आ गया 2:1। यानी एक महिला एक दिन में 2 यूनिट कार्य करती है और एक बच्चा एक दिन में 1 यूनिट कार्य करता है। तो कुल काम देख लो कितना पहले, भाई 5 महिलाएं एक काम को कितने दिन में करती हैं? 40 दिनों में। और डब्लू की वैल्यू कितनी है देखो 2, तो 40 को 2 से गुणा कर देंगे, कुल काम कितना आ जाएगा? 80 यूनिट। करवाना किससे ही, 2 महिला और 4 बच्चे, तो एक महिला काम करती है 2 यूनिट, 2 करेंगे 2 गुणा 2 4, भी 2 गुणा 2, ठीक है, प्लस 4 बच्चे, तो एक बच्चे की कार्य क्षमता क्या है? 1, तो 4 गुणा 1 4। तो अब देखो 2 गुणा 2 4 और 4 8, इन 40 गुणा 2 80, 80 को हम 8 से भाग दे देंगे, कितना आएगा? 10 दिन। ठीक है भाई, 2 महिलाएं और 4 बच्चे मिलकर उस काम को 10 दिन में समाप्त कर देंगे।
अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर बारह, रूट छः, रूट आठ और रूट इक्कीस का चतुर्थ अनुपाती क्या होगा। भाई देखो इसको कैसे लिख सकते हैं हम, रूट छः अनुपात रूट आठ समानुपात रूट इक्कीस और चतुर्थ अनुपाती हमने निकालना है, यानी एक्स मान लेते हैं उसको, इसको एक्स मान लेते हैं, ठीक है। देखो ए अनुपात बी समानुपात बी अनुपात सी, समानुपात का मतलब होता है बराबर, बी ए अनुपात बी बराबर किसके, बी अनुपात सी के। इसमें क्या होता है भाई, बाहरी पदों का गुणनफल आंतरिक पदों के गुणनफल के बराबर होता है, ठीक है। ये देखो बाहरी पद कौन सा है, ये ए और ये डी होता है, इन दोनों का गुणनफल जो भी गुणनफल होगा इन दोनों के गुणनफल के बराबर होता है भाई, ठीक है। या आप ऐसे भी लिख सकते हो इसको ए बटा बी बराबर सी बटा डी, लेकिन हमें आंसर पे जाना हमें। देखो इन दोनों का गुणनफल बाहर वाले दोनों पदों के गुणनफल के बराबर होता है, तो 21 को 8 से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, इक्कीस आठ एक सौ अड़सठ, रूट एक सौ अड़सठ किसके बराबर होगा ये, रूट छः गुणा एक्स, ठीक है। एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है तो रूट छः इसको भाग दे देंगे, रूट के अंदर है ये, ठीक है। छः से भाग देंगे तो दो बार में, फिर बचेगा चार, आठ बार में रूट अट्ठाईस, और रूट अट्ठाईस को हम क्या लिख सकते हैं भाई, चार गुणा सात लिख सकते हैं, चार का दो बाहर आ जाएगा, इन दो रूट सात, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चाहो तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ए बटा बी रूट छः बटा रूट आठ बराबर रूट इक्कीस बटा एक्स, क्रॉस गुणा कर दो, बात वही है, ठीक है। हमें आंसर निकालना है तो ऐसे निकाल सकते हैं, दो रूट सात ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो, एक कार पाँच घंटे में 240 किलोमीटर की दूरी तय करती है, वे पाँच घंटे में 240 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि वह अपनी सामान्य गति से आधी गति से यात्रा करती तो उससे दूरी को तय करने में कितना अधिक समय लगता है। वही सिंपल सी बात है भाई, दूरी आधी कर देगी तो समय कितना लगेगा, दो गुणा। अब पाँच घंटे लगता है, फिर लगेगा दस घंटे, पूछा क्या है कितना अधिक लगता, तो पाँच घंटे अधिक हो जाता। सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल, ठीक है। कितना हो जाएगा देखो, चाहो तो ऐसे भी निकाल सकते हो आप, चाल और क्या दे रखा है, देखो दूरी आधी कर दें, यानी पहले कितनी थी मान लो दो, चाल बता रखा ना, पहले दो मान लो, अब कितनी हो जाएगी चाल, वही आधी कर देंगे तो एक। दूरी क्या है कांस्टेंट, दोनों के लिए बराबर है, तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा इसके विपरीत, एक अनुपात दो। पूछा क्या समय कितना अधिक लगता, पहले समय एक लगता था, अब कितना लगेगा दो, यानी अनुपात में एक अनुपात ज़्यादा लगता है, एक अनुपात की वैल्यू हमें निकालनी है। और समय पहले कितना लगता था एक, और समय पहले कितना दे रखा है पाँच घंटे, एक की वैल्यू पाँच तो एक की पाँच हो जाएगी, यानी पाँच घंटे अधिक लगेगा। बाकी ये करने की जरूरत ही नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो, एक दुकानदार अपनी वस्तुओं पर चालीस प्रतिशत की छूट देता है और उसके बाद भी बीस प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। दो हज़ार चार सौ रुपये अंकित मूल्य वाली एक वस्तु के लिए दुकानदार कितना क्रय मूल्य भुगतान करता है। वे देखो चालीस प्रतिशत की छूट देता है, ठीक है, और अंकित मूल्य कितना उसका दो हज़ार चार सौ रुपये, फिर भी क्या है बीस प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। तो देखो कॉस्ट प्राइस सीपी अपने आप में कितना होता है भाई सौ प्रतिशत, जब इस पर बीस प्रतिशत का लाभ होगा तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी एक सौ बीस प्रतिशत, और एक सौ बीस प्रतिशत को हम क्या लिखते हैं एक सौ बीस बटा सौ यानी छः बटा पाँच। अब क्या है ये विक्रय मूल्य हो गया ना भाई, क्रय मूल्य में हमने लाभ जोड़ दिया, क्या है अब ये विक्रय मूल्य, ये क्या है दो हज़ार चार सौ अंकित मूल्य, दो हज़ार चार सौ अंकित मूल्य। छूट कितनी इसको डिस्काउंट चालीस प्रतिशत, इसमें से हम छूट घटा दें, डिस्काउंट घटा दें तो क्या बचेगा विक्रय मूल्य। भाई अंकित मूल्य में से डिस्काउंट घटा दें तो क्या बचेगा विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस एसपी, ठीक है, कितना है चालीस प्रतिशत, इसकी वैल्यू अपने आप में सौ प्रतिशत है, चालीस प्रतिशत कम कर देंगे तो कितनी बचेगी साठ प्रतिशत, और साठ प्रतिशत को लिखेंगे हम साठ बटा सौ यानी तीन बटा पाँच। अब ये क्या है विक्रय मूल्य, और ये भी क्या है विक्रय मूल्य, दोनों बराबर है, फिर बराबर रख दो, इसको सोल्व कर दो, पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, छः से कैंसिल करेंगे इसको चार सौ बार में, इधर क्या बच गया सीपी कितने आ जाएगा चार सौ गुणा तीन एक हज़ार दो सौ, इतना ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो हमारा आंसर हो जाएगा option C. Question number fifteen, एक व्यक्ति स्कूटर द्वारा चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक निश्चित दूरी तय करता है। चाल क्या स्कूटर से भी चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा, और वह साइकिल चलाकर सोलह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आरंभिक स्थान पर लौट आता है। पूरी यात्रा के लिए औसत चाल ज्ञात कीजिए। भी देखो सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल। यहाँ से दूरी तय करता है, जाते टाइम तो उसकी स्पीड है चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा स्कूटर से जाता है और वापसी में वही दूरी सोलह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से साइकिल से तय करता है। तो औसत चाल पूछा है अभी, ठीक है। एक देखो एक्स की स्पीड से जाता है, वाई की स्पीड से आता है, दूरी क्या है दोनों के लिए सेम है, तो क्या हो जाएगा औसत चाल टू एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई, ठीक है, टू एक्स वाई चौंसठ इंटू सोलह बटा में एक्स प्लस वाई दोनों को जोड़ दो, ठीक है। अब देखो इसको कैंसिल करेंगे, आठ से कैंसिल कर लो, सोलह से कर दो, या आठ से करोगे तो आसान रहेगा। दो बार में सोलह और दो बार में दस, के ऊपर पाँच नहीं, इसलिए कैंसिल मत करो इसको, फिर भाग देना पड़ेगा, बात वही है। तो दो गुणा दो चार, चौंसठ को चार से गुणा करेंगे दो सौ छप्पन और बटा में दस है तो एक अंक के बाद दशमलव लगा दें, पच्चीस पॉइंट छः किलोमीटर पर आवर। एक तरीका तो ये है। दूसरा क्या हो जाएगा, देखो चाल क्या है, चाल, दूरी और समय। चौंसठ की स्पीड से जाता है, चौंसठ की स्पीड से जाता है, सोलह की स्पीड से वापस आता है। इन दोनों का एलसीएम दूरी मान लेंगे हम, दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा चौंसठ। अब देखो चाल चौंसठ है, दूरी भी क्या है चौंसठ, तो तय करने में समय कितना लगेगा, दूरी बटा चाल, यानी एक घंटा। सोलह की स्पीड से जाएगा तो चौंसठ को सोलह से भाग दे दो, यानी चार घंटे। कुल दूरी कितनी होगी, चौंसठ जाने की है चौंसठ आने की, एक साइड के मान रखी है हमने, कितनी हो जाएगी एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर। और समय कितना लिया टोटल, एक घंटा ये और चार ये, पाँच घंटे, तो पाँच से भाग दे दो, कितना आ जाएगा, पाँच से करेंगे पच्चीस, पाँच एक सौ पच्चीस, बचेगा तीन, पाँच के तीस, यानी पच्चीस पॉइंट छः किलोमीटर पर आवर। दूसरा तरीका ये हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखो, पांच घंटियां सुबह नौ बजे एक साथ बजती हैं, ये बारह सेकंड, अट्ठारह सेकंड, चौबीस सेकंड, छत्तीस सेकंड और पैंतालीस सेकंड के अंतराल पर बजती हैं। घंटियां पुनः किस समय पर एक साथ बजती हैं? भाई पाँचों घंटे में जो टाइम दे रखा है बजने का अंतराल, इनका एलसीएम निकाल दो भाई, क्या है, सबसे पहले एलसीएम निकालो, बारह, बारह, अठारह, चौबीस, अठारह, चौबीस, छत्तीस और पैंतालीस। सबसे पहले इनका एलसीएम निकालो, ठीक है। तो इनका एलसीएम देखो क्या आ जाएगा, बारह, अठारह, चौबीस और छत्तीस, ठीक है। छत्तीस को दो से गुणा करेंगे बहत्तर, बारह के टेबल में आता है, अठारह के टेबल में भी, चौबीस के टेबल में भी, छत्तीस के टेबल में भी, इन चारों का एलसीएम हो जाएगा बहत्तर। इसमें देखो क्या है, नौ गुणा पाँच, यानी तीन की पावर दो गुणा पाँच, तो नौ तो इसमें है ऑलरेडी, नौ आठ बहत्तर, लेकिन पाँच नहीं है तो पाँच से और गुणा कर दो तो एलसीएम कितना हो जाएगा तीन सौ साठ। क्या है तीन सौ साठ? ये सेकंड है ये, क्योंकि ये सभी सेकंड थी। मिनट बनाएंगे तो साठ से भाग दे दो, कितना आ जाएगा छः मिनट, ये छः मिनट बाद बजेंगी। लेकिन ये नहीं पूछा कितनी देर बाद बजेंगी, ये पूछा किस समय बजेंगी, ठीक है। तो पहले कब बजी थी, नौ बजे, तो नौ में छः और जोड़ दो, सुबह नौ बजे बजी थी, नौ ए एम, और इसमें कितने मिनट, छः मिनट और जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा सुबह नौ बजकर छः मिनट, नौ छः ए एम, इस पर दोबारा बजेंगे, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखो, अस्सी हजार रुपये की राशि दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर पर ब्याज के वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि होने पर कितने समय में एक लाख सत्रह हजार एक सौ अट्ठाईस हो जाएगी। अमाउंट दे रखा भैया मिश्र धन, ठीक है, और ये क्या है मूलधन, ये रेट है, टाइम पूछा है तो निकाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। दस प्रतिशत रेट क्या है, दस प्रतिशत, दस प्रतिशत का मतलब एक बटा दस, इन एक वर्ष में दस रुपये पर एक रुपये ब्याज लगता है, ठीक है। तो राशि कितनी हो जाती है एक वर्ष में, ग्यारह बटा दस, ठीक है। समय कितना है पता निकालना हमें, तो टी मान लेंगे, और कितनी हो जाती है ये एक लाख सत्रह हज़ार एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। दस से ग्यारह हो जाती है, अस्सी हज़ार से एक लाख सत्रह हज़ार एक सौ अट्ठाईस, एक लाख सत्रह हज़ार एक सौ अट्ठाईस अस्सी हज़ार से हो जाती है, ये भी तो दस से ग्यारह होता है ना, तो नीचे रखेंगे मूलधन ऊपर मिश्र धन। अब कैंसिल होता तो कैंसिल कर दो इसको भाई, तो देखो दो से भी हो जाएगी, चार से भी, आठ से देखो अंतिम तीन अंक, आठ कम आठ बजेगा चार, आठ छः अड़तालीस, आठ से भी भाग चला जाएगा, तो आठ से भाग कर लो इसको, इसको आठ से करेंगे दस हज़ार और इसको आठ से करेंगे तो एक बचेगा तीन, आठ चौके बत्तीस बचेगा पाँच, आठ चौके अड़तालीस बचेगा तीन, आठ चौके बत्तीस और आठ एकम आठ, चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस। अब ये देखो दो या पाँच से कैंसिल होगा, लेकिन ये न तो दो से होगा न पाँच से होगा। अब इसको देखो कैसे लिख सकते हैं, ग्यारह बटा दस की पावर के रूप में लिखना है, तो ये देखो क्या कितनी जीरो, एक दो तीन चार, तो ये तो दस की पावर चार हो जाएगा। ये देखो ग्यारह की पावर चार है क्या, मिलेगा कन्फर्म, लेकिन फिर भी चेक कर लो आप। तो ग्यारह की पावर तीन हमें पता है कितना होता है, ग्यारह की पावर तीन तेरह सौ इकतीस, ग्यारह से इसको गुणा करके देख लो, एक तैंतीस और एक चौंतीस, तीन तैंतीस और तीन छत्तीस, तीन ग्यारह और तीन चौदह, चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस, ये भी इतना ही है। यानी इसको हम क्या लिख सकते हैं भाई, इसको ग्यारह बटा दस की पावर चार लिख सकते हैं ना इसको। तो देखो बेस दोनों में बराबर है, ग्यारह बटा दस की पावर टी, ग्यारह बटा दस की पावर चार, इसका मतलब पावर भी बराबर होगी, तो टी का मान क्या हो जाएगा चार, समय कितना चार वर्ष, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन देखो, नौ सेंटीमीटर त्रिज्या और पंद्रह सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक शंकु को पिघलाकर पैंतालीस सेंटीमीटर ऊंचाई का एक बेलन बनाया जाता है। बेलन का व्यास पूछा है भाई, ठीक है। तो क्या करेंगे, इसे नौ सेंटीमीटर त्रिज्या और पंद्रह सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक शंकु को पिघलाया जाता है, उसी से बेलन बनाया जाता है, यानी दोनों का आयतन तो बराबर है, ठीक है ना, उसी से तो बनाया जाता है। तो देखो क्या करेंगे, सबसे पहले देखो क्या क्या दे रखा है शंकु का, नौ त्रिज्या और ऊंचाई, तो शंकु का आयतन निकाल लेंगे, ठीक है। शंकु का आयतन क्या होता है भाई, एक बटा तीन पाई आर स्क्वेयर, आर का मान कितना है नौ, तो नौ का स्क्वेयर इक्यासी गुणा में ऊंचाई, ऊंचाई कितनी है पंद्रह सेंटीमीटर। ये हो गया शंकु का आयतन, किसके बराबर है ये, बेलन के आयतन के बराबर। बेलन का आयतन क्या होता है भाई, पाई आर स्क्वेयर एच, आर की वैल्यू तो हमें निकालनी है, ऊंचाई कितनी दे रखी है पैंतालीस सेंटीमीटर। इसको हल कर दो, यहाँ से आर की वैल्यू आ जाएगी, उसके बाद हम डायमीटर निकाल लेंगे। पंद्रह से तीन बार में कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, तीन से सत्ताईस बार में और तीन से नौ बार में, पाई से पाई को कैंसिल कर दो। इधर क्या बचा नौ, इधर आर स्क्वायर, आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी है नौ, आर की वैल्यू निकालेंगे कितनी आ जाएगी तीन, फिर नौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा तीन। क्या पूछा है, बेलन का व्यास यानी डायमीटर, तो डायमीटर त्रिज्या का दोगुना होता है, तो क्या हो जाएगा डी बराबर दो गुणा तीन, इस तीन को दो से गुणा कर दो यानी छः सेंटीमीटर, ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मोहन एक टेबल को दो हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये पर बेच रहा है, यदि उसका लाभ अठारह प्रतिशत है तो टेबल का क्रय मूल्य क्या होगा। भाई क्रय मूल्य है ना अपने आप में सौ प्रतिशत होता है, कितना होता है सौ प्रतिशत, लेकिन लाभ कितना है अठारह प्रतिशत, यह अपने आप में सौ प्रतिशत होता है, लाभ इसमें जोड़ देंगे तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, 118%। ठीक है भाई, इसके 18% वैल्यू बढ़ जाएगी और तो क्या हो जाएगा वो सेलिंग प्राइस यानी एसपी, यानी सीपी का 118% क्या हो जाएगा एसपी। भाई कॉस्ट प्राइस अपने आप में 100% है, 18% लाभ उसमें जोड़ देंगे तो उसकी वैल्यू हो जाएगी 118%, यानी क्रय मूल्य में हमने लाभ जोड़ दिया तो क्या हो जाएगा अभी क्रय मूल्य, और क्या दे रखा है 2832 रुपये, यानी 118% की वैल्यू दे रखी है। वो हमें निकालने 1% की वैल्यू निकाल देंगे। फिर क्या पूछा है क्रय मूल्य, तो 100% की वैल्यू निकाल देंगे। 118% की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है 2832, 1% की निकालनी हो तो 118 से भाग दे देंगे। हमें निकालना कॉस्ट प्राइस यानी 100% की वैल्यू, तो गुणा में 100, इसको सोल्व करो। अब 2 से कैंसिल कर लो इसको, कितना हो जाएगा 1 4 1 6, 2 तो कैंसिल करेंगे तो इसको 5 9। अब ये प्राइम नंबर है, इसी से भाग करना पड़ेगा इसको भाई, कैंसिल तो होगा नहीं, तो देखो कैंसिल ही कर लो। दो बार में कितना हो जाएगा 118, दो बार में तो नहीं भाई, ज़्यादा बार में जाएगा ये 141, तीन बार में नहीं जैसे, ठीक है दो बार में जाएगा 118, कितना बचेगा फिर 23, संख्या हो जाएगी हमारी 236। इकाई अंक क्या लेके आना 6, तो किस संख्या से गुणा करें इसको 4 से, यानी 50 को 4 से करेंगे 200, 9 को 4 से 36, तो 4 बार में चला जाएगा। 24 गुणा 100 2400, ये क्या है इसका क्रय मूल्य। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20, 40 और 50 के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, यानी प्राइम नंबर पूछा भाई, 40 और 50 के बीच। भाई ध्यान इस बात का रखना आपको, बीच बोला जाए ना तो उसमें न तो 40 शामिल है और न ही 50 शामिल है, इनके बीच बीच में यानी 41 से लेकर 49 तक की बात कर रहा है, बीच बोला जाए तो। और ये बोल दे 40 से 50 तक, तो उसमें 40 भी शामिल है और 50 भी शामिल है, लेकिन इसमें क्या बोला 40 और 50 के बीच, तो इसका मतलब इनके बीच में जो संख्याएं आती हैं उनमें से कितनी संख्याएं अभाज्य हैं, यानी प्राइम नंबर है। ये कोई फॉर्मूला तो उसका है नहीं निकालने का, हमें देखनी पड़ेंगी। ठीक है, तो कैसे देखेंगे देखो भाई, जिसका इकाई अंक 0 2 4 6 8 होगा वो संख्याएं तो अभाज्य होंगी नहीं, सिर्फ 2 को छोड़कर, क्योंकि एक दो ही ऐसी सम संख्या है जो अभाज्य भी है, इसके अलावा कोई सम संख्या अभाज्य नहीं है। ठीक है, तो देखो भाई 42 44 46 48, ये चीज़ हमें देखने की जरूरत है नहीं। तो क्या देखेंगे हम, 41 प्राइम नंबर है। उसके बाद तैंतालीस, उसके बाद पैंतालीस को देखते हैं तो तीन से पाँच से भाग जाती है, तो ये प्राइम नहीं है। प्राइम कौन सी होती है? जो एक और स्वयं के अलावा किसी संख्या से भाग न जाए या जिसके केवल दो ही फैक्टर हो, ठीक है। पैंतालीस, उसके बाद देखेंगे हम सैंतालीस, फोर्टी सेवन, तो ये भी किसी से भाग नहीं जाती, ये प्राइम है। उसके बाद देखेंगे उनचास, उनचास सात से भाग जाती है, इसका मतलब क्या है, चालीस और पचास के बीच तीन ही प्राइम नंबर है। कितने हैं? तीन। ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। तो इस सेट में कुल हमने बीस क्वेश्चन सोल्व कर लिए हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।